हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Pariksha halt 24/7 पे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, यहां पर हमने महासंग्राम 2.0 की शुरुआत करी है, जिसमें हम झारखंड जीके के 5000 प्लस एमसीक्यूज को कवर करेंगे, वो भी विस्तार से। यकीन मानिए, एमसीक्यू के माध्यम से ही हम पूरे थ्योरी और कॉन्सेप्ट को कवर कर लेंगे और आप झारखंड के किसी भी एग्जामिनेशन, चाहे जेपीएससी हो या फिर जेएसएससी, आपसे झारखंड के एक भी सवाल नहीं छूटेंगे, इस बात की गारंटी है अगर आप इस सीरीज को अच्छे से फॉलो कर लेते हैं। महासंग्राम 2.0 का आज दूसरा दिन है, जिसमें कि हम राजकीय प्रतीक को कवर करेंगे, झारखंड राज्य के राजकीय प्रतीक को। तो चलिए महासंग्राम 2.0 के दूसरे दिन का पहला सवाल से हम स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला सवाल है कि झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष क्या है? The state tree of Jharkhand state. जल्दी से आपको बताना है, महुआ है, साल है, पीपल है या फिर सागौन है। तो इसका सही जवाब आप लोगों को पता होगा कि झारखंड राज्य का जो राजकीय वृक्ष है वो साल वृक्ष है। याद रखेंगे, झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष साल वृक्ष है। तो यहां पर हम इसके बारे में देख लेते हैं कि साल वृक्ष को अन्य और किस नाम से जाना जाता है। तो याद रखिएगा, साल वृक्ष को साल भी कहा जाता है, सखुआ भी कहा जाता है, साखू भी कहा जाता है। तो झारखंड राज्य के राजकीय वृक्ष साल का यहां पर इमेज भी लगाया गया है और इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है, साल, सखुआ या फिर साखू। झारखंड ये जो साल वृक्ष है यह एक द्विबीज पत्री बीज है। याद रखिएगा, डाइकोटोलेडनस ये वृक्ष है, यानी कि द्विबीज पत्री। अगर पूछे कि झारखंड राज्य के राजकीय वृक्ष साल का बॉटनिकल नाम क्या है, वैज्ञानिक नाम क्या है, आपने पढ़ा होगा साइंस में बॉटनिकल नाम के बारे में, साइंटिफिक नेम के बारे में, द्विपद नामकरण जो कि कैरोलस लीनियस साहब ने दिया था, उनके द्वारा हर एक ऑर्गेनिज्म का कुछ अपना बॉटनिकल नेम दिया जाता है। तो उसी प्रकार से साल वृक्ष का बॉटनिकल नेम है सौरिया रोबस्टा। याद रखिएगा, झारखंड राज्य के राजकीय वृक्ष साल वृक्ष का बॉटनिकल नाम क्या है, सौरिया रोबस्टा। तो अगर आपसे कोई पूछ दे आज के बाद से कि जो सौरिया रोबस्टा है वो क्या है, तो आप कहेंगे साल वृक्ष है। साल वृक्ष किस फैमिली के अंतर्गत आता है? एक तो ये प्लांट किंगडम का है, किस फैमिली के अंदर, तो याद रखिएगा डाई डाइप्टेरो कार्पेसी, ठीक है, डाइप्टेरोकार्पेसी याद रखेंगे, डाइप्टेरोकार्पेसी वृक्ष, ये जो साल वृक्ष है इस फैमिली में आता है। साल वृक्ष को संस्कृत में अन्य नाम से भी जाना जाता है, जैसे कि अग्निबल्लभा, अश्वकर्ण, अश्वकर्णिका। तो अगर आपसे ये भी पूछे कि बताइए साल वृक्ष को संस्कृत में किन किन नामों से जाना जाता है, तो अग्निवल्लभा, अश्वकर्ण, अश्वकर्णिका, ये सब नामों से भी जाना जाता है। साल वृक्ष मनुष्य के लिए बहुत सी उपयोगी वस्तुएं प्रदान करती है, जिसमें कि बहुत इंपॉर्टेंट है इमारती लकड़ी के रूप में इनका उपयोग करा जाता है, क्योंकि साल वृक्ष की लकड़ी काफी कठोर होती है। याद रखिएगा, ग्रामीण इलाकों में अधिकांश कच्चे मकानों के छत का निर्माण भी साल वृक्ष से किया जाता है।
ये याद रखिएगा। अच्छा, साल वृक्ष का कुछ धार्मिक महत्व भी है क्या? तो याद रखिएगा बौद्ध धर्म में यह वृक्ष बहुत ही पवित्र मानी जाती है, क्योंकि रानी माया ने साल वृक्ष के नीचे ही महात्मा बुद्ध को जन्म दिया था। उसके अलावे साल का वृक्ष एवं पुष्प, यानी कि साल का जो वृक्ष है और उसके जो फूल है, सरना धर्म के लिए बहुत ही पवित्र और पूजनीय मानी जाती है। इसी कारण से हम कह सकते हैं कि साल वृक्ष को झारखंड का राजकीय वृक्ष घोषित किया गया है। उसके अलावे महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति साल वृक्ष के नीचे ही हुई थी। तो इतना हमने देखा साल वृक्ष के बारे में। आगे देखिए, झारखंड राज्य का राजकीय पुष्प कौन सा है, राजकीय फूल क्या है? The state flower of Jharkhand state. तो याद रखिएगा झारखंड राज्य का राजकीय पुष्प है पलास का फूल। याद भी होगा आपको, ठीक है, आप जानते भी होंगे झारखंड राज्य का राजकीय पुष्प पलास है। लेकिन हम इसके बारे में देखते हैं कि पलास एक ऐसा वृक्ष है जिसके फूल बहुत ही आकर्षक होते हैं। इसके आकर्षक फूलों के कारण ही पलास के फूलों को जंगल की आग भी कहा जाता है, ये भी याद रख लीजिएगा। जंगल की आग पलास के फूलों को कहा जाता है, क्यों? क्योंकि ये बहुत आकर्षक होते हैं और इसी कारण से इन्हें जंगल की आग भी कहा जाता है। पलास का फूल उत्तर प्रदेश और झारखंड का राज्य पुष्प है, यानी कि झारखंड के अलावे पलास का फूल उत्तर प्रदेश का भी राजकीय वृक्ष है। अच्छा, पलास के फूल को भारतीय डाक तार विभाग के द्वारा डाक टिकट पर प्रकाशित करके सम्मानित भी किया जा चुका है। प्राचीन काल से ही होली के रंग इसके फूलों से तैयार किए जाते रहे हैं। अगर पूछा जाए कि हमने तो साल वृक्ष का साइंटिफिक नाम, बॉटनिकल नाम देख लिया, क्या पलास के फूलों का भी बॉटनिकल नाम है क्या? तो याद रखिएगा ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। क्या? ब्यूटिया मोनोस्पर्मा। वहीं पर साल वृक्ष का जो हमने देखा था बॉटनिकल नाम क्या था, तो सौरिया रोबस्टा, ठीक है, साल वृक्ष का बॉटनिकल नाम सौरिया रोबस्टा और साल पलास के फूलों का जो बॉटनिकल नाम है वो ब्यूटिया, याद रखिएगा मोनोस्पर्मा, क्योंकि झारखंड राज्य से संबंधित है तो इन सब सारे सवालों को भी पूछा जा सकता है। अच्छा, अब देखिए यहां पर पूछा जा रहा है झारखंड राज्य का राजकीय पशु, the state animal of Jharkhand state. अब यहां पर बाघ है, हाथी है, तेंदुआ है, शेर है, क्या? तो देखिए झारखंड राज्य का राजकीय पशु तो हाथी ही है भाई साहब, याद रखिएगा। और इनका साइंटिफिक नेम भी आप याद रख लीजिएगा साथ के साथ, ठीक है, एलिफस मैक्सिमस होता है हाथी का बॉटनिकल नाम। अच्छा, झारखंड राज्य की राजकीय पक्षी कौन सी है? झारखंड राज्य की राजकीय पक्षी, तो झारखंड राज्य की राजकीय पक्षी कबूतर है, मोर है, गौरैया है या फिर कोयल, जैसे कि इंग्लिश में आप देख सकते हैं the state bird of Jharkhand state, pigeon, peacock, sparrow या फिर कुकू। तो आपको बताना है कोयल, झारखंड राज्य का जो राजकीय पक्षी है वो कोयल है, याद रखिएगा कोयल। अच्छा, कोयल का जो रसायन बॉटनिकल नेम है, साइंटिफिक नेम है, याद रख लीजिएगा यूडाई यूडाइनेमिस स्कोलोपेसियस, स्कोलोपेसियस, ये आपका कोयल का बॉटनिकल नाम है। उसके अलावे यहां पर कहा जा रहा है, बताइए नीचे दिए गए जो राजकीय प्रतीक हैं, अब झारखंड का राजकीय जो वृक्ष है वो क्या था? साल था। राजकीय पुष्प था क्या? आ, आ, पलाश के फूल। पशु क्या है? हाथी है। और पक्षी कोयल। अभी हमने सबके साइंटिफिक नेम को भी देखे हैं, तो हमने देखा था झारखंड राज्य का राजकीय वृक्ष जो है वो साल है और साल का वैज्ञानिक नाम सौरिया रोबस्टा है, तो ये तो सही है भाई साहब। उसके अलावा फूल जो था पलाश का फूल, और पलाश के फूल का botanical name, scientific name Butea monosperma, याद रख लीजिएगा। झारखंड राज्य का राजकीय पशु हाथी है और उसका जो साइंटिफिक नेम है एलिफेस मैक्सिमस। और उसके अलावे झारखंड राज्य का जो राजकीय पक्षी है कोयल कुकू है और इसका जो बॉटनिकल नेम है यूडायनेमस और स्कोलोपैसियस। तो याद इतना आपको रखना है यहां से। उसके अलावा झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह का अनावरण किस तिथि को किया गया? On which date the new coat of arms Jharkhand state was unveiled. Jharkhand राज्य के नए राज्य चिन्ह, ये जो आप देख रहे हैं यहां पर झारखंड राज्य का नया राज्य चिन्ह, इसका अनावरण किस तिथि को किया गया था? तो याद रख लीजिएगा 14 अगस्त 2020 को झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह का अनावरण किया गया था। अब हम झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह के बारे में देख लेते हैं। यहां से आपको याद रख लेना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार अगर डिटेल में डेप्थ में पूछा जाए जेपीएससी वगैरह में तो पूछ लिया जाएगा। 14 अगस्त 2020 को रांची के आर्यभट्ट सभागार में झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह का अनावरण किया गया। इस प्रतीक चिन्ह को 15 अगस्त 2020 से प्रभावी कर दिया गया, इफेक्ट में लाया गया पूरे राज्य में। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अनावरण किस डेट को हुआ, 14 अगस्त 2020 को, और किस दिन से ये प्रभावी हो गया, ये लागू हो गया पूरे राज्य में, तो 15 अगस्त 2020। झारखंड राज्य का जो राज्य चिन्ह है, इसका विन्यास, इसका शेप, इसका आकार कैसा है? तो वृत्ताकार है, चक्राकार है, जो कि राज्य की प्रगति का प्रतीक है। आपको पता होगा एक चक्का, एक, एक जो व्हील होता है हमेशा अग्रसर होता है आगे चलने को, इसी कारण से वृत्ताकार इसका आकार रखा गया है, जो कि राज्य के प्रगति का प्रतीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए झारखंड राज्य के राजकीय चिन्ह का आकार वृत्ताकार दिया गया, ऐसा क्यों? क्योंकि राज्य के ये प्रगति का प्रतीक है। अब देखिए प्रतीक, ये जो राज्य का प्रतीक चिन्ह है इसमें वृत्ताकार खंड में हरे रंग का प्रयोग किया गया है। आप देख सकते हैं हरे रंग का प्रयोग किया गया है। अब ये किया, क्यों किया गया है? क्योंकि ये झारखंड की जो हरी भरी धरती और वन संपदा को प्रतिबिंबित करता है, याद रखिएगा। यानी कि ये हरे रंग जो झारखंड राज्य के जो नए प्रतीक चिन्ह जो वृत्ताकार आकार का है उसमें हरे रंग का प्रयोग किया गया है, क्योंकि आपको पता होगा झारखंड का मतलब होता है झाड़ झंकार का प्रदेश, वनों का प्रदेश। अब जब ये वनों का प्रदेश है तो हरी भरी धरती और वन संपदा को प्रतिबिंबित करने के लिए हरे रंग का प्रयोग किया गया है।
सबसे ऊपर के वृत्ताकार खंड में बीच हिंद बीच हिंदी में यहां पर देखिए झारखंड सरकार लिखा हुआ है और उसी में गवर्नमेंट ऑफ झारखंड लिखा गया है। तो अगर आपसे पूछा जाए वृत्ताकार चिन्ह में सबसे ऊपर झारखंड सरकार और उसी वृत्त में गवर्नमेंट ऑफ झारखंड लिखा गया है। अच्छा, उसके बाद दूसरे वृत्ताकार खंड के बीच 24 हाथी को दर्शाया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाएगा झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में कितने नंबर के वृत्ताकार खंड में हाथियों को दर्शाया गया है, तो दूसरे नंबर के। और कितने हाथी को दर्शाया गया है, 24 हाथी को। और ये हाथी को क्यों दर्शाया गया है, तो ये अगर आपसे पूछा जाए जो हाथी जो है राज्य के ऐश्वर्य का प्रतीक होने के साथ साथ राज्य के प्रचुर प्राकृतिक संसाधनों एवं समृद्धि को दर्शाता है, याद रखिएगा। उसके अलावे तीसरे वृत्ताकार खंड, हमने तो दो वृत्ताकार खंड के बारे में बात कर लिया। जो तीसरा वृत्ताकार खंड है इसमें 24 पलास के फूल के दर्शाया गया है। तो पलास हाथी हमारा राजकीय पशु है, पलास हमारा राजकीय पुष्प है, तो 24 पलास के फूलों को तीसरे वृत्ताकार खंड में दर्शाया गया है। और पलास का फूल जो है राज्य के अप्रतिम प्राकृतिक सौंदर्य का परिचायक है। फिर उसके बाद आता है बात चौथे वृत्ताकार खंड की, और इसमें सौर सौरा चित्रकारी के 48, 48 नर्तकों को दिखलाया गया। यहां पर देखिए सौरा चित्रकारी के बारे में हम आपको डिटेल में एक क्लास देंगे और बहुत अच्छे से अब आपको क्लासेस यहां पर मिलेंगी हर एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स का, चाहे आप झारखंड से संबंधित हो या फिर रेलवे या फिर एसएससी, ठीक है। तो चौथे वृत्ताकार खंड के बीच सौरा चित्रकारी के 48 नर्तकों को दिखाया गया। तो अगर आपसे पूछा जाए कि किस चित्रकारी को यहां दिखाया गया है नए राज्य चिन्ह में, तो सौरा चित्रकारी। और कितने नर्तकों को दिखाया गया है, तो 48। सौरा चित्रकारी जनजातियों की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को प्रतिबिंबित करता है, याद रखिएगा। उसके बाद अंतिम चक्र में 60 सफेद वृत्त का प्रयोग किया गया। यहां पर देखें अंतिम जो यहां पर ये चक्र है इसमें 60 छोटे छोटे सफेद वृत्त है, व्हाइट सर्कल्स है। और उसके बाद राज्य चिन्ह के केंद्रीय भाग में राष्ट्रीय चिन्ह भारतवर्ष का अशोक स्तंभ को दिखाया गया है। तो इतना हमने देखा। और अशोक स्तंभ भारत के उत्तम सहकारी संघवाद, इसमें झारखंड की सहभागिता एवं अद्वितीय भूमिका को भी रेखांकित करता है। तो ये हमने झारखंड के राजकीय चिन्ह के बारे में बात कर लिया। झारखंड राज्य का नया राज्य चिन्ह किस तिथि से प्रभावी हो गया, तो 15 अगस्त 2020 को। किस तिथि को इसका अनावरण हुआ था, 14 अगस्त 2020 को। अब देखिए यहां पर कहा जा रहा है झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह का आकार कैसा है, कॉन्फ़िगरेशन कैसा है, शेप कैसा है, तो वृत्ताकार है, चक्राकार है, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के वृत्ताकार खंड में किस रंग का प्रयोग किया गया है, किस कलर का प्रयोग किया गया है, तो अभी हमने देखा हरे रंग का प्रयोग किया गया है, जो झारखंड राज्य के सौंदर्य को, झारखंड राज्य के वन संपदा को, प्राकृतिक संपदा को प्रतिबिंबित करता है। उसके बाद झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के वृत्ताकार खंड में प्रयुक्त हरा रंग किस चीज को दर्शाता है? अभी हमने देखा किस चीज को दर्शाता है। The green colour used in the circular section of new emblem of Jharkhand state represents. तो ये दिखाता है झारखंड की हरियाली को, झारखंड के हरे भरे वनों को और उसके वन संपदा को। तो यहां से ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके अलावे चलिए आगे देखते हैं झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में कितने हाथियों को, कितने एलिफेंट्स को दर्शाया गया है। और झारखंड राज्य का ये राजकीय पशु है, स्टेट एनिमल है, याद रखिएगा इस बात को। और इसका अगर आपसे डिटेल में पूछा जाए तो इसका जो साइंटिफिक नेम यानी कि बॉटनिकल नेम है एलिफेस मैक्सिमस, ये भी याद रख लीजिएगा। अगर आप लोगों को क्लास पसंद आ रही है और क्लास आप लोगों को लगता है कि ये बहुत अच्छे से चले तो आप लोगों को कमेंट करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना है, अपने दोस्तों को बताना है कि यहाँ पर क्लासेस फिर से महासंग्राम 2.0 और भी अलग-अलग कोर्सेज के साथ क्लासेस स्टार्ट हो चुकी हैं। चलिए, तो राज्य चिन्ह में कितने हाथियों को दर्शाया गया है? 24 हाथियों को दर्शाया गया है। अब अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल है, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में दर्शाया गया हाथी किसका प्रतीक है? तो देखिए, झारखंड राज्य में जो हाथी दर्शाया गया, 24 हाथियों को दर्शाया गया है, ये राज्य के ऐश्वर्य का और प्राकृतिक संसाधन व समृद्धि का ये सिंबल है, यानी कि ऑप्शन सी हो जाएगा उपरोक्त दोनों। अगले सवाल पर चलते हैं, झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में कितने पलाश फूल को दर्शाया गया है? तो अभी हमने देखा था झारखंड राज्य के नए राज्य चिन्ह में 24 पलाश के फूलों को दर्शाया गया, 24। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में दर्शाया गया पलाश का फूल इनमें से किसका प्रतीक है? Palash flower depicted in the new emblem of Jharkhand state is the symbol of which of the following? राज्य की समृद्धि का, राज्य के अप्रतिम सौंदर्य का, राज्य के ऐतिहासिक धरोहर का, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमने देखा कि राज्य के अप्रतिम सौंदर्य का ये सिंबल, ये सिंबलाइज करता है, प्रतिबिंबित करता है। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में किस चित्रकारी को दर्शाया गया है? Which of the, which of these paintings has been depicted in the new emblem of Jharkhand state? तो अभी हमने देखा था सौरा चित्रकारी को दर्शाया गया। ये सारे झारखंड की चित्रकारी हैं, कोहबर, जादोपाटिया, सोहराय, लेकिन सौरा चित्रकारी झारखंड का नहीं बल्कि उड़ीसा का एक चित्रकारी है, तो इसको दर्शाया गया इसमें। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में सौर चित्रकारी के कितने नर्तकों को दिखाया गया है? How many dancers of Saur Saur paintings have been shown in new emblem of Jharkhand state? तो ये दिखाया गया है 48, याद रख लीजिएगा, ठीक है, 48। अगले सवाल पर, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रदर्शित सौर चित्रकारी में इनमें से किसको प्रतिबिंबित करता है? Which of the following does the Saur painting displayed in the new emblem of Jharkhand state reflect किसको? तो आपको ये बताना है ऑप्शन ए जनजातियों की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को, झारखंड की समृद्ध चित्रकला को, झारखंड की प्राकृतिक सुंदरता को, या फिर ऑप्शन डी। तो अभी हमने देखा था कि झारखंड के जनजातियों की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत को ये दर्शाता है। अगले सवाल पर चलते हैं। झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह में प्रदर्शित सौरा चित्रकारी का संबंध मुख्यतः किस राज्य से है? अभी हमने देखा था कि ये उड़ीसा राज्य से, याद रखिएगा। सौर, Saura painting displayed in the new emblem of Jharkhand state is mainly related to which state? तो ये उड़ीसा से संबंधित है। झारखंड के नए प्रतीक चिन्ह में प्रयुक्त सौरा चित्रकारी इनमें से किस अन्य चित्रकारी के ही समान है? तो याद रखिएगा महाराष्ट्र का एक चित्रकारी है, महाराष्ट्र के जनजातियों का, आदिवासियों का एक चित्रकारी है वारली चित्रकारी। और झारखंड में जो नए प्रतीक चिन्ह में सौरा चित्रकारी है वे ये वारली चित्रकारी से बहुत ज्यादा मेल खाता है, तो याद रख लीजिएगा वारली चित्रकारी। अब हम देखते हैं वारली चित्रकारी, आप देखिए ये किस प्रकार की चित्रकारी करते हैं वारली चित्रकारी में, ठीक है। वारली चित्रकारी एक प्राचीन भारतीय कला है जो कि महाराष्ट्र की एक जनजाति वारली के द्वारा बनाई जाती है, इसी कारण से इन्हें वारली चित्रकारी का नाम दिया गया। और आप देख सकते हैं इस वारली चित्रकारी में कि ये लोग ज्यादातर इस टाइप के शेप का प्रयोग कर रहे हैं, यानी कि वारली पेंटिंग बहुत सरल है, रैखिक है और त्रिकोणीय ट्रायंगुलर आकार का इसमें अधिकतम ये लोग प्रयोग करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने इंसान भी बनाया है इस तरह से ट्रायंगुलर शेप में। फिर उसके बाद ये है, फिर गाय भी बनाया इधर बगल में, तो इसमें भी यहाँ पर इस तरह से आप देख सकते हैं। तो ट्रायंगुलर शेप का ये बहुत ज्यादा इसमें उपयोग करते हैं। और उसके बाद वे अपने विषयों के लिए हर जीवन से प्रेरणा लेते हैं। चित्रकला का सबसे महत्वपूर्ण पहलू यह है कि पौराणिक चरित्रों या देवी देवताओं को छवि को नहीं बल्कि सामाजिक जीवन को ये दर्शाता है वारली चित्रकारी। उसके अलावा सौरा चित्रकारी जिसका प्रयोग किया गया है झारखंड के नए राज्य चिन्ह में, तो ये भी आप देख सकते हैं कहीं ना कहीं इससे मेल खाता है वारली चित्रकारी और सौरा। सौरा आदिवासी चित्रकला भारत के उड़ीसा राज्य से आती है। इसको भारत के ट्राइबल पेंटिंग में से एक कहा जाता है। यह आदिवासी जनजाति की दीवार पर की जाने वाली चित्रशैली है और यह धार्मिक महत्व रखने वाली एक पेंटिंग है सौरा चित्रकारी। आगे देखिए, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के अंतिम चक्र में कितने सफेद वृत्त को दर्शाया गया। अभी हमने देखा था छोटे-छोटे 60 सफेद व्हाइट सर्कल्स को यहां पर दर्शाया गया था, तो ये हो गया। अब हम आगे देखते हैं झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के केंद्रीय भाग में इनमें से क्या दिखाया गया है। Which of the following is shown in the central part of new emblem of Jharkhand state? तो ये दिखाया गया है अशोक स्तंभ को, याद रख लेना है। अगले सवाल पर चलते हैं। अगला सवाल है, झारखंड राज्य के नए प्रतीक चिन्ह के केंद्रीय भाग में दर्शित अशोक स्तंभ इनमें से किसे रेखांकित करता है? Which of the following does the Ashoka pillar depicted in the central part of new emblem of Jharkhand state underline, किसको करता है? तो ये आप कह सकते हैं उत्तम सहकारी संघवाद, ये भी सही है। सहकारी संघवाद में झारखंड की क्या सहभागिता है उसे भी दिखाया गया है कि पूरे झारखंड के राजकीय चिन्ह में राष्ट्रीय चिन्ह को स्थान देना यह दिखलाता है कि किस प्रकार से केंद्र और राज्य का एक उत्तम सहकारी, एक उत्तम कोऑपरेशन है। यहाँ पर उत्तम सहकारी संवाद है। सहकारी संवाद में झारखंड की क्या सहभागिता है और सहकारी संवाद में झारखंड की किस प्रकार से एक अद्वितीय भूमिका है, इसको दर्शाता है बीच में केंद्र में अशोक स्तंभ का होना, यानी कि ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त में से सभी। तो ये हमने झारखंड के राजकीय प्रतीक से संबंधित सवाल को देखा। हमने महासंग्राम 2.0 यहां पर स्टार्ट करा है, जिसमें झारखंड जीके के 5000 प्लस एमसीक्यूज को हम कवर करेंगे। आप चाहे झारखंड जीके के, झारखंड जीके के सवाल चाहे जिस भी एग्जाम में आते हो, जेपीएससी हो, जेएसएससी या फिर अन्य किसी भी एग्जामिनेशन, तो वहां पर आपको इससे सवाल अलग नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि एमसीक्यू के माध्यम से हम पूरे डिटेल में थ्योरी को अब कवर करेंगे। और इसके अलावा और भी जो कंसेप्ट्स आएंगे स्टैटिक टाइप के, इसके अलावा झारखंड का करंट अफेयर, झारखंड का मिसेलेनियस पार्ट, सब कुछ कवर करेंगे। साथ ही साथ अन्य सब्जेक्ट जैसे कि कंप्यूटर हो गया, मैथ्स हो गया, रीजनिंग हो गया, साइंस हो गया, जीके हो गया, इन सबको भी मैं यहां पर लेकर आऊंगा। अलग अलग टीचर्स के माध्यम से यहां पर अब क्लासेस आपको मिलेंगी। तो एक बार अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, दोस्तों में इसे शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर हमें मोटिवेट कीजिएगा। और अगर आपको पसंद आया या फिर आप कुछ भी अपना फीडबैक देना चाहते हैं तो एक कमेंट भी जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।